Hello friends, neet ug 2024 exam और रिज़ल्ट को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। एनटीए का अहम फैसला neet ug परीक्षा के रद्द को लेकर और हाई कोर्ट ने भी आदेश दिया है। तो क्या चल रहा है neet ug exam result पर? क्योंकि जब से रिज़ल्ट आया है आप सभी को पता है रिज़ल्ट आने के बाद अफरा तफरी मच चुकी है, क्योंकि इतने इतने मार्क्स, इतने ज़्यादा टॉपर्स जो है पॉसिबल नहीं है। आफ्टर दैट जो रिज़ल्ट है उसके अंदर ये सब हुआ है। तो अभी स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। हालाँकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसा भी चाहते हैं कि पेपर रद्द ना हो, लेकिन कुछ मोस्टली जो कैंडिडेट्स हैं seven to eight to eighty percent candidates चाहते हैं कि पेपर या तो रिज़ल्ट को वापस से रिवाइज़ किया जाए या फिर पेपर दोबारा से कंडक्ट करवाया जाए। तो गाइस, चार सदस्य कमेटी बैठा दी गई है। neet ug की जो कमेटी है, neet ug का एग्ज़ाम रिज़ल्ट उन सबको लेकर पूरा चेक करने के लिए कि कहाँ पर घपला हुआ है, क्या कुछ चेंज होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, रिज़ल्ट जो है दोबारा से अनाउंस होना चाहिए। क्योंकि जब कैंडिडेट्स का रिज़ल्ट आया उसके अंदर सबसे पहले तो कैंडिडेट्स सिक्सटी सिक्स बच्चे ऐसे थे जो टॉपर रहे, हजम होने वाली बात नहीं थी। उसके बाद सेकंड बात 718 719 नंबर आ गए स्टूडेंट्स के, बिल्कुल हजम होने वाली बात नहीं है। और गाइस ये तो स्टार्टिंग के कैंडिडेट्स हैं जो पकड़े गए, और भी पीछे पता नहीं कितने कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है। तो वो जो पकड़े नहीं जा रहे, कितने सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि भाई हमारे जो मार्क्स थे ओ एम आर सीट के अकॉर्डिंग उतने नहीं आ रहे, कम आ रहे हैं, इतने आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा गाइस ये स्कैम है, मैं ये बोलूँगी। लेकिन एनटीए ने फिर एक ऑफिशियल नोटिस डालकर सफाई दी कि जो जहाँ जहाँ प्रॉब्लम हुई थी टाइम कंपनसेशन की, उनको एक्स्ट्रा मार्क्स दे दिए। भाई क्यों दे दिए उनको एक्स्ट्रा मार्क्स? उनको एक्स्ट्रा मार्क्स देने की बजाय उनका वापस से एग्ज़ाम ले लेना चाहिए था, वापस से उनको उतना ही टाइम दे देना चाहिए था, ठीक है। क्योंकि एक एक नंबर जो है वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहमियत रखता है। एक ही नंबर से ही वो इतना ज़्यादा आगे और पीछे चला जाता है, तो इतने इतने मार्क्स से तो कहाँ बेचा, कहाँ उनको गवर्नमेंट प्राइवेट कैसे सीट मिल पाएगी। आपके पाँच सात नंबर से भी वो प्राइवेट सीट से मैनेजमेंट कोटा की सीट पर पहुँच सकता है, ठीक है। तो क्या अहम फैसला दिया है एक बार हम देख लेते हैं। तो देखिए, neet ug की परीक्षा रद्द पर एनटीए का अहम फैसला, हाई कोर्ट ने भी दिया आदेश। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से neet ug की परीक्षा को 5 मई को आयोजित करवाया गया, ये आप सभी को पता है, ठीक है। उसके बाद आ, लेकिन अनियमितताओं को लेकर दायर जनहित याचिका पर नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने कोलकाता हाई कोर्ट ने जवाब मांगा है। शुक्रवार को मामले की सुनवाई हुई और इस दौरान या, याची चट्टोपाध्याय के अधिवक्ता सुनील राय की तरफ से यहां पर तर्क भी दिया गया कि कुछ अभ्यर्थी जो कि 720 अंक में 718 या 19 पाए हैं, जो कि यह अंक अर्जित कर ही नहीं सकते हैं। neet ug चौबीस के नतीजे चार जून को घोषित कर दिए गए। 67 अभ्यर्थियों को शीर्ष रैंक दिया गया है। दूसरी तरफ नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से पैरवी कर रहे भारत के डिप्टी सॉलिसिटर जनरल धीरज त्रिवेदी, वह अधिवक्ता तीर्थपति आचार्य की तरफ से अक्षत अग्रवाल व अन्य बनाम भारत संघ एवं अन्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर यहाँ उल्लेख किया गया और इसे न्याय उचित ठहराने का पूरा प्रयास किया गया था। दोनों बच्चों की दलीलों को सुनकर जस्टिस कौशिक चंदवार, जस्टिस अपूर्व सिंह राय के खंडपीठ के माध्यम से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को 10 दिनों के अंदर हल्फनामा दाखिल करने का जवाब देने को कहा है। वहीं पर विपक्षी कांग्रेस के माध्यम से यह भी मांग की गई कि नीट में जिस तरीके से धांधली हुई है, सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से एक और पोस्ट करते हुए कहा गया कि पेपर लीक, धांधली और भ्रष्टाचारी नेता सहित कई परीक्षाओं का जो अभिन्न अंग बन गया है, इसकी सीधी जिम्मेदारी वर्तमान सरकार की है। विद्यार्थियों की मांग है कि कठोर स्तर से इस पर जांच हो और जो भी दोषी हो उनके खिलाफ बड़ी कार्यवाही हो, फिर से इसका एग्जाम कराया जाए। दिल्ली हाई कोर्ट में भी इस याचिका को दायर कर दिया गया है। आपको बता दूं कि कहा गया है उत्तर पुस्तिका में एक प्रश्न के दो उत्तर यहाँ पर सही थे और अधिकारियों ने सही विकल्प को अंक देकर निष्पक्षता से समझौता कर लिया है, जबकि निर्देशन में यहाँ पर साफ संकेत किया गया था कि केवल एक विकल्प सही था। याची ने प्रश्न करने का फैसला यहाँ पर किया और 720 में से 633 संख्या याची ने प्राप्त किया। अब याची का ये अखिल भारतीय रैंक चौवालीस हज़ार सात सौ। अब देखिए, आप देख सकते हैं 633 नंबर पर चौवालीस हज़ार सात सौ रैंक के करीब यहाँ पर था। याचियों की तरफ से कहा गया था कि एक अंक उसकी रैंक को महत्वपूर्ण रूप से बदल सकता है। neet ug का जो एग्ज़ाम हुआ, इसका जो रिज़ल्ट जारी हुआ, रिज़ल्ट जारी होने के बाद अभ्यर्थी हो गए, लेकिन हो नहीं, लेकिन ही नहीं हो रहा, यकीन नहीं हो रहा कि जब एक प्रश्न चार नंबरों का था तो यहाँ पर अभ्यर्थियों को 720 में से 718, 719 हासिल कैसे किया गया, लेकिन अभ्यर्थियों ने 718, 19 अंक पाए हैं, तो आखिर ये कैसे हो सकता है। यानी neet ug के रिज़ल्ट में काफ़ी बड़ी धांधली इस प्रकार से दिखाई दे रही है और इसके निष्पक्ष तरीके से जांच हो, ऐसा विपक्ष पार्टियों का कहना है। वहीं पर अभ्यर्थियों की मांग भी है। तो गाइस, आप क्या चाहते हैं, क्या neet ug का रिज़ल्ट दोबारा से रिवाइज होना चाहिए या फिर एग्ज़ाम दोबारा से कंडक्ट होना चाहिए? क्योंकि ये मामला अब आगे पहुंच चुका है और कुछ ना कुछ इसके ऊपर ज़रूर होगा। ऐसा नहीं है कि एनटीए ने बोल दिया पेपर लीक नहीं हुआ तो नहीं हुआ, ठीक है। रिज़ल्ट जो है उनके थ्रू जो किया गया वो सही चेक किया गया, कुछ तो गड़बड़ है और काफ़ी बड़ी गड़बड़ है, ठीक है। तो आपकी जो राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा, क्योंकि कुछ बड़ा जो चेंज है वो आपको देखने को मिलने वाला है। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।